सुप्रभाद भाशा की रक्षा सीमाओं की रक्षा से भी जादा जरूरी है जैसा कि हम जानते हैं कि हिंदी हमारे देश की राज भाशा है और इसके सम्मान के उपलक्ष में हर वर्ष हम हिंदी दिवर्स बनाते हैं क्योंकि हिंदी सिर्फ राश्र भाशा ही नहीं बलकि हमारे विचार का आ 1949 को भारत की संभिधान सवा ने हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया 14 सितंबर 1903 को पहली बार हिंदी दिवस मनाया गया इस पर्ष हम अर्षटवा हिंदी दिवस मना रहे है यहां उपस्तित सभी को मेरा सागर प्रणा मैं अन्सु कुमारी कच्छा सप्तमबर बंपूर इवर साइट स्कूली चितरंजन की छात्रा हिंदी दिवस के सपावन अफसर पर मैं एक दिवन प्रस्तुत करनी जा रही है हिंदी दिवस में उन्भाषी भारत में हर वर्ष 14 सितंबर को मनाया चाता है हिंदी हिंदुस्तान की भासा के साथ साथ यह हमाने राष्ट्र भासा भी है राष्ट्र भासा किसी देश की पहचान और गौरब होती है मेरा नाम सत्यम चर्मा है मैं कक्षा सप्तमबर का छात्र इस सुब अपसर यानी हिंदी दिवस के दिन आप सभी के सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूं जिसका शीर्षक है हिंदी है हम हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा कितना अच्छा वग कितना प्यारा है ये न्यारा हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा कितना अच्छा वग कितना प्यारा है ये न्यारा हिंदी में बात करे तो हम मुर्ख कहलाते हैं अंग्रे जी में बात करे तो जंडल मैन बन जाते हैं अंग्रे जी का हम पर यूँ असर हो गया हिंदी का तो मुश्किल ही सफर हो गया देशी घी आज कल बटर हो गया चाकू भी आज कल कटर हो गया अब मैं आप सभी से इजाजत चाहता हूँ हिंदी की आप सब से फ़िफाज़त चाहता हूँ धन्यवाद सुप्रवाद हिंदी दिवस के इस्तु अफसर पर मैं कच्छा सात्वी बह से आधर्श कुमार से एक कवीता प्रस्तुत करने जा रहा हूं सागर से मिलती धारा हैं हिंदी सबकी संगम है सब्द नध लीपी से भी आगे एक धरोसा अनुपम है गंगा कावेरी की धारा साथ मिलती हिंदी है पूल में पश्चिम कमल पंखुडी सेतु बनती हिंदी हिंदी धन्यवाद राश की भाषा गजातत के शास्त की भाषा भावत की सारी भाषा है इस बाषा की वह में है लपत रश्च भाषा का सिर पैशोवेत इससकी गहले है तढ़े वही जो दिखे, सुने वही जो दिखे, ये विशेशता हिंदी में पाई है